डेली दो एक्सरसाइज, दो पार्ट का करना, एक्सरसाइज करना चाहिए। जैसे आज थाइज कर लिया, सॉरी सोमवार को हम पहले चेस्ट और ट्राइसेप्स करेंगे, ठीक है। चेस्ट की तीन एक्सरसाइज, ट्राइसेप्स की दो एक्सरसाइज। अगर समय कम है तो चेस्ट की दो, ट्राइसेप्स की एक। अगर आधा घंटा है आपके पास, लगे कि मेरे पास तीस मिनट ही टाइम है, तो तीन एक्सरसाइज करो, दो चेस्ट की एक ट्राइसेप्स की, ठीक है। आपको लगता है मेरे पास एक घंटा टाइम है तो चेस्ट की तीन, ट्राइसेप्स की दो। मंगलवार को करो आप थाइज की तीन, ट्राइस अपना बाइसेप्स की दो। अगर समय कम है तो थाइज की दो, ट्राइसेप्स की सॉरी बाइसेप्स की एक। उसके बाद बुधवार को करो आ, कमर की तीन एक्सरसाइज और शोल्डर की दो एक्सरसाइज, ठीक है। ये तो हो गया एक्सरसाइज। उसके बाद बृहस्पतिवार को क्या हो जाएगा, दोबारा चेस्ट और ट्राइसेप्स आ जाएगा। तो चेस्ट, चेस्ट की दो और ट्राइसेप्स की कितनी करेंगे, तीन, उल्टा हो जाएगा। मतलब एक दिन एक पार्ट को तोड़ना है और एक दिन एक पार्ट को सिर्फ टच करना है। वीक में दो बार करना है एक पार्ट को, ठीक है। अगर वेट ट्रेनिंग अच्छा कर लिया तो स्पेशल पेट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि धुआं निकलता है बिल्कुल। अच्छा वेट ट्रेनिंग करते हो ना, आदमी मर जाता है। मैंने खुद अपना ग्लूकोज शुगर चेक करके किया हुआ है। शुगर चेक किया एक दिन में एक घंटा तक लगातार खूब भागा हुआ रवि फुल स्पीड में। शुगर चेक किया कितना कम हुआ। अगले दिन खूब हैवी वेट ट्रेनिंग किया बिल्कुल लास्ट दम तक, उसका चेक किया तो तकरीबन डबल, जो मैं फिजिकल बता रहा हूँ अपना यूज़ किया हुआ, डबल कैलोरी बर्न करता है। अच्छा वजन उठाओगे ना बिल्कुल वो हालत ख़राब हो जाती है, तो उसमें अपना क्या फैट निकलता है। तो वेट ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है आज के समय में, ठीक है। अच्छा, फिर वेट ट्रेनिंग कर लिया, बाद में थोड़ा सा सिटअप्स कर लिया, लेग रेजेस कर लिया, स्पेशल पेट के ऊपर ये करो, ठीक है। सिटअप्स, लेग रेजेस, उसके बाद अपना साइड क्रंचेज हो प्लैंक्स हो, यूट्यूब में आजकल बहुत सी जानकारी मिल रही है उसके बारे में। समय मिलता तो वेट ट्रेनिंग एक बार तो ज़रूर आना चाहिए, ठीक है। ये बता दिया कि तीन दिन ऐसे करना है, फिर नेक्स्ट तीन दिन अपोजिट करना है। कुछ समझ रहे हो? मैं ऐसे बोल रहा हूँ, समझ रहे हो? जो करता है वो तो समझ लेगा, कृष्ण भाई साहब को तो समझ में आएगा नहीं, वैसे गर्दन हिला रहा हूँ, लेकिन भाई साहब करना मेरी रिक्वेस्ट है आपको, बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा जो ना हार्ट के लिए बहुत ज़रूरी है वेट ट्रेनिंग। धीरे धीरे मजबूत हो जाएगा, फैट निकल जाएगा शरीर का, लुक ही अलग चेंज हो जाता है वेट ट्रेनिंग करने से, ठीक है। और वेट ट्रेनिंग करने से केवल बंदा देखने के लिए नहीं कि यार डोले सोले बना रखे हैं, उसके अंदर जान भी है, ये भी आप मानना इस बात को। जब एक लोट है तो पावर है भाई उसमें, हाँ, उसने समय दिया है, मेहनत की है, उसकी हर बॉडी की वो बन गई है।
अच्छा, अभी रेपिटेशन की बात करूंगा मैं, रेपिटेशन कितना करना चाहिए। जैसे एक रेपिटेशन से आठ रेपिटेशन अगर आप करते हो, आपने एक बार उठाया, सात बार उठाया या आठ बार उठाया, कोई भी वेट, तो उसमें आपकी उस पार्ट की पावर गेन होती है। पावर का मतलब होता है किसी चीज़ को एक बार उठाना पावर है। अगर आप नौ रेपिटेशन से बारह करते हो तो उसमें आपकी थोड़ी सी पावर गेन होगी, थोड़ी सी आपकी मसल बढ़ेगी, थोड़ी सी आपकी अपना स्ट्रेंथ बढ़ेगी। स्ट्रेंथ होती है किसी चीज़ को बार बार उठाना। और मसल जो बनती है वो हाइपोट्रोफी का वर्ड होता है, हाइपोट्रोफी होती है उसकी, मतलब मसल बिल्ड होती है। और अगर आप रेपिटेशन बारह से पंद्रह करते हैं तो प्योर मसल बिल्ड होती है, मतलब आपने फैट निकाल के सिर्फ प्योर मसल चाहिए शरीर में, तो आपने बारह से पंद्रह रेपिटेशन करना है। अगर आपको लगा है कि मुझे तो सिर्फ फैट लॉस करना है, मतलब मन तो सिर्फ पतला होना तो मतलब है, बाकी मन कोई लेना देना नहीं, तो उसमें आप कोई भी वेट ट्रेनिंग कर रहे हो तो पंद्रह रेपिटेशन से ऊपर करो। उसमें आप बीस भी कर सकते हो, हिम्मत है तो तीस कर लो, पचास सौ कितने कर लो, तो उस पार्ट का फैट लॉस होगा। आपने पता है यार मेरे तो हाथ बहुत फैटी हैं, बाइसेप्स पतला करना है, तो रेपिटेशन आप जो है पंद्रह से ज़्यादा ही करो जितने कर सकते हो, उस पार्ट का फैट निकल जाएगा। केवल पतला होना है तो ठीक है। अगर मसल बिल्ड करना है तो बारह से पंद्रह, पतला होना है तो पंद्रह से ऊपर, क्योंकि हम पंद्रह से ऊपर एरोबिक जोन में चले जाते हैं तो फैट लॉस स्टार्ट हो जाता है। इसलिए बोलते हैं पतला होना है तो हल्के वजन से ज़्यादा रेपिटेशन करो, ठीक है भाई साहब। रेपिटेशन का आइडिया हो गया, एक्सरसाइज का हो गया कि दो एक्सरसाइज करो। और एक दिन में पहले भी जिक्र किया था रवि भाई कि फैट लॉस होता कैसे है, है ना। तो उसमें क्या है एक बार फिर बता दूंगा भाई जिसने करना है, खासकर अभी मास्टर जी। जैसे हम खाना खाते हैं, डाइजेशन होता है, उससे जो कैलोरी मिलती है वो लीवर में सेफ होती है, फिर मसल में सेफ होती है, कैलोरी और बचती है तो फैट के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। तो आपने, हम सभी उसमें शामिल हैं, खाते हैं तो उसको बर्न नहीं करते हैं, लेटने का काम है या पढ़ाने का काम है, ऑफिस का काम है, वो धीरे धीरे स्टोर होना शुरू हो जाता है, ठीक है। उसमें काफ़ी समय लगता है और निकालना भी उसको इसी तरीके से है। तो पहले हमने वर्कआउट शुरू किया, पहले लीवर का कैलोरी ख़त्म होगा, फिर मसल का ख़त्म होगा और फिर आएगा फैट का नंबर। तब तक हम ज़्यादातर हम छोड़ देते हैं। इसलिए कोशिश करना थोड़ा लंबे टाइम निकालने के लिए। यार अपने आप शरीर आपका अपना, सुबह आधा घंटा नींद खराब कर लो, मन किसका करता है सुबह उठने के लिए? क्यों कृष्ण भाई साहब, किसी का मन नहीं करता, ज़बरदस्त नींद आती है, कोई उठाता तो गुस्सा आता, क्यों उठा रहा यार मेरे को। लेकिन एक बार अगर वर्कआउट अच्छा होगा ना तो बस दिन भर इतना अच्छा निकलेगा। हाँ, सुबह आप लेट उठो, दिन भर अलकस रहेगा शरीर में यार, ऐसे मरा मरा शरीर, मन काम नहीं करेगा। और सुबह एक घंटा अच्छा वर्कआउट करते दिन भर ऐसा निकलेगा बढ़िया। तो अपने शरीर आपका अपना है, शरीर के लिए कम से कम एक घंटा तो कम से कम दो। अक्षय कुमार ही बोलता है जो इतने कदम नहीं चल सकता वो अपने लिए जितना एक घंटा नहीं निकाल सकता वो क्या करेगा? यही साथ देगा और कोई साथ नहीं देगा। कितना ही पैसा है, कितनी प्रॉपर्टी है, कितनी ही सुंदर वाइफ है, कोई साथ नहीं देगी। शरीर आपका अपना साथ देगा बस, ठीक है। थोड़ा एक्सरसाइज के बारे में बात करें।
और एक करना है वर्कआउट के, वर्कआउट करने के बाद में जाने के बाद थोड़ा जल्दी नहीं कोशिश करना कि कुछ खाने का, क्योंकि वर्कआउट के आधे घंटे के बाद तक भी कैलोरी बर्न होती रहती है, ठीक है। कई लोग क्या होते हैं, यहाँ तो बिल्कुल कर लिया लेकिन जाते कुछ उल्टा सीधा खा लिया तो कैलोरी रुक जाएगी, तुरंत मिल जाएगी उसको, तो इतना रिजल्ट मिलेगा नहीं। थोड़ा वेट ट्रेनिंग के बारे में करें बात। वर्कआउट के बाद में प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है, फिर दिन भर जो मिल गया वो खा लिया, वो फिर शरीर का वो अपनी वो अपने आप लेता रहेगा, उसको जो चाहिए होगा। ये कहानी। तो भाई साहब इसको अगर हम नॉर्मल कंधे से थोड़ा सा बाहर पकड़ते हैं तो ये नॉर्मल चेस्ट पूरी चेस्ट के लिए हो जाती है, ठीक है। अगर थोड़ा सा बाहर से पकड़ लिया तो बाहर वाली छाती के लिए हो जाती है, ठीक है। अगर हमने इसको थोड़ा सा ज़्यादा क्लोज कर लिया तो छाती पे इफेक्ट नहीं आएगा, उसका इफेक्ट ट्राइसेप्स पे आएगा, जिसको क्लोज बेंच प्रेस बोलते हैं, ट्राइसेप्स के लिए होता है, ठीक है। नॉर्मल पकड़ बेटा इसको, नॉर्मल पकड़ा और अपने हिसाब से लगा, जल्दी कर उठा लगा। इसमें ध्यान देने वाली बात है कि पकड़ लिया। दूसरी बात, नी अपना एल्बो में 90 डिग्री एंगल तक हम आएंगे, मतलब बारबल यहीं तक आएगी। उठा बेटा, हाँ फिर ले गया, यहीं तक होल्ड होगी। कई लोग टच करते हैं वो गलत है, ठीक है। जैसे मिस्टर ओलंपिया रोनी कोलमैन है, उसका बॉडी ऑटोमेटिक इतना भी टच नहीं करता है, और हमारी छाती तो बहुत छोटी है, ठीक है। उठा बेटा इसको, हाँ। स्पीड क्या है, नीचे आते इसमें आराम से आना है, ऊपर जाते इसमें थोड़ा स्पीड से उठाना है, आराम से आए स्पीड से उठाए। और तब नीचे आएंगे तो चेस्ट अप रहेगी, ब्रीथ इन चेस्ट अप, कुछ खुद अप करना है, कुछ वजन है उसके ऊपर, फटेगा पूरा वो। चलो उठा बेटा, हाँ हाँ, ये है, आराम से आना है, स्पीड से उठाना है, बस रख दो अभी। पहले तो कमर लगा के रखेंगे, दूसरा उसको पकड़ेंगे, यहाँ से पकड़ बेटा, जिस सीधाई में पकड़ेंगे, मान के चलो इसको हमने यहाँ से पकड़ लिया तो इसका इफेक्ट यहाँ पे आएगा, ठीक है। कई लोग ऐसे ऐसे कर रहे होते हैं, गलत है वो। कई लोग ऐसे ऐसे करेंगे, वो भी गलत है। जिस सीधाई में आपने पकड़ लिया वहीं पे इफेक्ट आएगा। आपने यहाँ पे लेना छाती पे तो इस सीधाई में पकड़ो, एल्बो को उठा के रखो। सेम जब आप आगे आते हो तो चेस्ट अप करके ऐसे उसको मिलाना है और छोड़ते समय लूज करना है, फिर मिलाना है, फिर लूज करना है। आपकी ये इकट्ठा होगा यहाँ पे, अब जो फाइबर होता है वो बिल्कुल इकट्ठा होना चाहिए, पता चलना चाहिए कुछ हो रहा। लगा बेटा उसको, हाँ कंटिन्यू कर, हाँ ये आगे आए, ब्रीथ इन चेस्ट अप। ये देखो इस लड़के ने दस बारह दिन में करते हुए बिल्कुल प्रॉपर कर रहा है, छाती ऊपर और ऐसे इकट्ठा करना है। ये बिल्कुल सही किया इसने। पकड़ना कैसे लेके आना, कैसे सांस लेना, ये होगा इनर चेस्ट के लिए। यहाँ की शेपिंग आएगी जो कि बहुत अच्छी लग, लगती है। बिना कपड़े के होते यहाँ से अगर लुक अच्छा है तो बहुत प्यारा लगता है, बोला यार कितनी अच्छी बॉडी है। ये फ्लाई इनर चेस्ट के लिए है। और अपना चेस्ट के लिए आ जाओ अभी। पुल ओवर बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। ध्यान ये रखना है कि आपकी जो निप्पल है इसकी सीधाई में बेंच रहेगा ये, ठीक है। यहाँ लेट गया आप, पार्टनर को बोलो कि मुझे वेट दे उठा के, पार्टनर वेट देगा। अब इसको अप डाउन करो, चला रहे टाइट रखना बेटा थोड़ा सा, हाँ चलो उठा, ये लोअर बॉडी पूरा नीचे रहेगा, हाँ ये, और उसको स्ट्रेट ऊपर लेके आना। ये पुलोवर एक्सरसाइज का नाम है, बहुत ही बढ़िया एक्सरसाइज है, छाती की एक्सरसाइज है ये। छोड़ो, साथ में इसमें आप सेम है, पकड़ेंगे तो बाहर वाली छाती पे, ज़्यादा क्लोज करेंगे तो ट्राइसेप्स पे, मीडियम छाती के ऊपर। उसको क्या है, वही है बारबल जहाँ लेके आओगे वहीं इफेक्ट आएगा, तो उसका बारबल थोड़ा अपर ही आएगा, यहाँ पे आएगा, तो यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे इफेक्ट आएगा उसका। एक डिक्लाइन भी होता है, वो लोअर चेस्ट के लिए होता है, वो अपने पास है नहीं, तो उसमें एक काम कर सकते हैं, ये बेंच रख सकते हैं, ठीक है। बेंच को आइटम में उठा दिया, देख छोड़ो इसको एक बार, अगर इसको आइटम रख दिया और आप नीचे गर्दन करके कर रहे हो तो सेम हो जाएगा वो डिक्लाइन बेंच प्रेस। देखो ये ट्राइसेप्स का एक्सरसाइज है, कर बेटा करके दिखाए। हम्म, इसको यहीं तक लेके आए, यहीं तक, हाँ बस। इसका इफेक्ट यहाँ पे आओगा, हाँ छोड़ अभी, छोड़ दे, रख दे। इसमें जैसे यहाँ से पकड़ना है इसको और यहाँ से ऊपर नहीं आना है, रवि भाई साहब इससे ऊपर नहीं आना है, कोशिश करना है ये एल्बो की सीधाई होगी ये, और इसके नीचे पूरा दबाओ, ये ये है, ठीक है, ये है प्रॉपर एक्सरसाइज इसका। आप देख भी रहे हो इफेक्ट भी आ रहा होगा ट्राइसेप्स के ऊपर, खिंचा हुआ आता है ये इस तरह से है। इसका क्या है, अगर कई लोग क्या करते हैं, ऐसे करते हैं, ये ज़्यादातर लोग यही करते हैं। इसका इफेक्ट आता है ट्राइसेप्स के इस पार्ट के ऊपर जो बीच में कटिंग होती है, ठीक है। और अगर आपने एल्बो को थोड़ा सा आगे ले लिया ये, तो ये हो जाएगा लॉन्ग हेड के ऊपर। लॉन्ग हेड मतलब ये वाला जो ये लंबे वाला है, ठीक है। एक तो ये हो गया ट्राइसेप्स का, उसके बाद ट्राइसेप्स का रिवर्स कर्ल बोलते हैं इसको, ये पकड़ के ऐसे ही मिलाते हैं, ये बहुत बड़ी एक्सरसाइज है, ठीक है, ये भी ट्राइसेप्स के लिए है। फिर इसमें हम यहाँ से ये करते हैं, जैसे हवा भरते हैं साइकिल के अंदर, नीचे ले आएंगे, इसके नज़दीक आएंगे और ये करेंगे इस तरह से। ये भी बड़ी एक्सरसाइज है, पर इसमें डर ये है कि तार टूटा हुआ है, लग ना जाए, ठीक है। ये भी ट्राइसेप्स के लिए है। अब इसी में लेंग भी करते हैं इस तरह से उल्टे होकर के, ये इस तरह से। इसमें एल्बो को क्लोज रखना है और हल्का सा इसके अंदर जाना पड़ेगा आपको ये, और फिर माथे की तरफ इसको लेकर के आना है। ये पूरा बॉडी फिक्स है, सिर्फ एल्बो मूवमेंट करेगा। ये भी ट्राइसेप्स के लिए। ट्राइसेप्स में यहाँ पे आवर नहीं पर पास रखना है हाथों को, हाँ चल कर, एल्बो को फैलाना नहीं, नज़दीक रख, क्लोज रख, हाँ कर अप डाउन, एल्बो क्लोज रहेगा और बेंच के बिल्कुल नज़दीक से जाना है। ये बैक डिप्स है, इसमें यहाँ वेट भी रख सकते हैं और यहाँ पार्टनर से दबवा भी सकते हैं। उठो अभी के लिए, डंबल को थोड़ा आगे से पकड़ना है और मास्टर जी दोनों साथ में करने होते हैं, उसने मुझे भी ध्यान नहीं दिया। ये आगे से पकड़ना है, इसको रोटेट करेंगे थोड़ा सा, हल्का सा बेंड करेंगे नी को, और यहाँ से पूरा किक करेंगे पीछे ऐसे, पीछे किक और आराम से थोड़ा सा, दोनों साथ में। बहुत बड़ी एक्सरसाइज है ये, ध्यान ये रखना है, आगे से पकड़ना है, ये कर लिया और यहाँ आगे ना आकर के यहाँ से पूरा पीछे और कंट्रोल से ये इस तरह से दोनों साथ में होगा ये, है ना। वो बैन एक्सरसाइज है एक्चुअली, जो गर्दन के पीछे वाला जो एक्सरसाइज करते हैं, या आप या ट्राइसेप्स कर दिया, या सिंगल करते हैं, या बेंच प्रेस भी करते हैं ऐसे राड के साथ में, है ना। तो बैन एक्सरसाइज है, उससे सर्वाइकल का होने का चांस होता है। जो C one to C seven bone होती है ना, वहाँ इंजरी होने का चांस है, इसलिए गर्दन के पीछे वाला बैन एक्सरसाइज है। सकते हैं लेट के जो ऐसे करने वाला जिग जग बार वाला अपने पास है नहीं वो। हम्म। ये थाइज का वर्कआउट है, इसको स्क्वाट्स बोलते हैं। इसमें ध्यान ही रखना है, दो टाइप से है। एक तो ये नॉर्मल स्क्वाट्स है इस तरह से पैर करके जो लड़का खड़ा है, और एक सुमो स्क्वाट्स होता है इस तरह से पैर कर करके, ठीक है। तो आज पहले ये करेंगे इस टाइप से, ये करके खड़ा है, टो क्लोज कर बेटा आगे से, हाँ इस, हाँ इधर कर ले।
इस तरह कर ले।
इसमें ध्यान ये रखना है जो कि बहुत ज़रूरी है, और इसको ज़्यादातर लोग आप वाली बात गलत करते हैं। गलत करने का भी रीज़न होता है क्योंकि कमर क्या है, स्ट्रेट होती है, पेट थोड़ा बाहर होता है तो थोड़ा मुश्किल होता है, जिसमें ज़्यादातर लोग शामिल हैं, ठीक है, ठीक है, लेकिन लेकिन धीरे धीरे आ जाएगा वो, ठीक है। तो पहले तो ये कर लिया, फिर ये नी, नी जो है ना टो से आगे नहीं जाना चाहिए। हम क्या करते हैं, ऐसे करते हैं, ऐसे तो हमने कर लिया, अगर वजन रखा तो गिरेंगे नहीं क्या हम, जब आगे झुक रखे हैं तो नहीं गिरेंगे तो कमर में झटका लगा के बैठ जाएंगे। इसलिए कोशिश करना है इसको पीछे रखने की, ये पीछे तब आएगा तब आप कमर झुकाओगे, कमर झुका दिया तो फिर आप ऑटोमेटिक सीधे बैठ जाओगे। ये इस तरह से बैठा इन करवा के दिखा, प्रॉपर करवा के दिखा ये। फिर आप वजन कितने रखते रहो ऊपर, बहुत बड़ी एक्सरसाइज पूरी शरीर और बहुत ज़रूरी है, करके दिखा प्रॉपर। हाँ ये एकदम बढ़िया, नी टो से आगे नहीं और नी में 90 डिग्री एंगल, ये दो बातों का ध्यान रखना है। कर कंटिन्यू कर, हाँ एकदम बढ़िया। बस ये टारगेट मसल होता है क्वाड्रिसेप, मतलब थाइज के आगे वाला पार्ट, इस पे भी आता है, साथ में इस पे भी आता है, लेकिन टारगेट मसल क्वाड्रिसेप होता है। लेकिन जो आपने सुमो स्क्वाट किया उसका टारगेट मसल हैमस्ट्रिंग होता है, पीछे वाला पार्ट, ठीक है, और ये उसका हेल्पिंग मसल होता है, दोनों अलग अलग है। तो दो तो इस टाइप से हो गए ये, बाकी एक अपने पास वो है एक्सटेंशन मशीन है, एक कोने में रखी है जो, वो सामने वाले पार्ट के लिए हो जाएगा। तीन एक्सरसाइज है इसमें, उसमें केबल क्रॉस और में होती है, लेकिन वो थोड़ा ख़राब हो रखा है, उसमें नहीं कर सकते। उसके बाद काफ का भी साथ में ज़रूर करना चाहिए, इस तरह से पैर रख के ये एडी उठाने वाला, ऊपर उठाओ होल्ड करो, संभव हो सके तो पार्टनर को पीछे बैठा ना एक बार, थोड़ा सा आगे जा, हल्का सा आगे जा। प्रवीण इसके ऊपर बैठ, आ नवीन। हाँ आप करके दिखा भाई। हाँ तो इसमें ये है, बिल्कुल पैर बरोबर रख लिए और एडी उठाओ, ऐसे पूरा होल्ड करो, फिर रिलैक्स करो, पूरा उठाओ, होल्ड करो, रिलैक्स करो। पार्टनर को ऊपर बैठाओ तो पूरा काफ के ऊपर बहुत बढ़िया इफेक्ट आएगा।
पिंडलियों में सही असर पड़ता है इसका।
है हाँ, पिंडली का, पिंडली बहुत ज़रूरी है।
पिंडलियों में आपने
पिंडली को शरीर का दूसरा हार्ट का नाम दिया जाता है। पिंडली बहुत ज़रूरी होती है। कर बेटा कर।
उतरा।
और पार्टनर अगर कोई बिठाते हैं तो उसको बोला थोड़ा पीछे खींच के रख, वजन यहाँ पीछे आना चाहिए नहीं कि आगे, और खुद भी पीछे धकेल के रखना उसको। हाँ बिल्कुल सही है, आराम से उतर भाई, होती है, ठीक है। तो पकड़ने का वो सेम ही है, बॉडी की चौड़ाई के हिसाब से पकड़ लिया। अब ज़्यादातर लोग इसको ऐसे करते हैं, इस तरह से करते हैं, नहीं ये गलत है। ये करेंगे तो फोर आर्म पे इफेक्ट आता है इसका। ये हम कर रहे हैं बाइसेप्स के लिए, इसलिए रिस्ट को ऐसे उठा के रखना है। और बॉडी से पंद्रह डिग्री एंगल तक इसका इफेक्ट होता नहीं है, ठीक है। यहाँ लेके आने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ, यहाँ से ऊपर पूरा टाइट, फिर रिलैक्स, ये इतना ही मोमेंट होता है इसका, यहाँ लेके आने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और ऊपर जाने के बाद में हल्का सा एक आधी सेकंड होल्ड करो, जोर लगाओ बाइसेप्स के ऊपर, पूरा जोर लगना चाहिए। ये है इसका प्रॉपर करने का तरीका। तो जिग जैग बारबल अगर है तो इस तरह से उसका बनावट होती है, और मसल का बनावट भी ऐसा ही होता है, इसलिए वो बाइसेप्स के लिए होता है। ये ऑन करेगा। इसमें ध्यान रखने वाली बात है, बैठने के बाद नी को क्लोज करना है, हाँ, और दोनों को साथ में उठाना है, नहीं सॉरी एक एक उठाना है, एक उठाओ, हाँ नीचे करो। इसमें ध्यान ये रखना है, हल्का सा हाथ को आगे रखना है, ठीक है। और मेन बात इसमें ये होती है कि बाइसेप्स को देखना है। तो शीशा लगा रखे इसलिए लगाया, किसी ने सोच समझ के लगाया शीशा। उठा भी इसको, हाँ ये देखना है और यहाँ जोर लगाना है, ये बढ़िया, रिलैक्स करो अभी। अब दूसरा हाथ उठाओ, हाँ जोर लगाओ, रिलैक्स करो। ये शीशे में देखना और बिल्कुल पंप करना, जोश आएगा बढ़िया, क्या मैं कुछ कर रहा हूँ, पूरी नस खड़ी हो जाएंगी। जिसने बाइसेप्स बड़ा करना है ये एक्सरसाइज करना है, बिल्कुल सही है। थोड़ा सा हल्का सा आगे और ऊपर थोड़ा सा होल्ड, अल्टरनेट, एक एक देख देख करके। एक्सरसाइज का नाम है बाइसेप्स कर्ल। हम्म, इसी में, इसी में हम हमर कर्ल करेंगे सेम, थोड़ा सा डंबल को पीछे से पकड़, हाँ बस दोनों इसमें साथ में उठाएंगे हमर कर्ल में, हाँ हल्का सा हाथों का इधर आने दे, पूरा ऊपर तक जाने दे, हाँ थोड़ा सा झटके मार के उठा दोनों को, हाँ ये हमर कर्ल है।
फ़र्क क्या है दोनों में? जो हमने बारबल कर्ल किया था, डंबल कर्ल किया था, दोनों, चलो चलो करो, दोनों लोअर और अपर दोनों के लिए है, बारबल कर्ल और डंबल कर्ल। हमर कर्ल में फ़र्क ये है, उठाओ इसकी ये ये बनावट को बढ़ा देगा, ऐसे चौड़ा कर देगा हमर कर्ल, ठीक है। मतलब जो एक वो होता है ना पीक बोलते हैं, पोजिंग देते हैं, जो अलग दिखाई देता है, उसकी पीक करेगा हमर कर्ल। ये फ़र्क होता है दोनों में। दोनों साथ में उठाना है, जोर लगाना, पूरा होल्ड करना ऊपर जा करके, हाँ बस रख दो। लेट के करने वाला दोनों साथ में, वही बहुत बढ़िया करते हो ना आप, पता है ना मास्टर जी हो, जो लेट के करते हैं, बेंच पे लेटे करते हैं, वही बहुत बढ़िया एक्सरसाइज है। ये पांच एक्सरसाइज कल की हो जाएगी, क्या कर दो। हाँ भाई साहब वैसे करते हैं, उसमें क्या होता है, करते हैं थोड़ा सा हम फील करते हैं ऐसे कि हम पता नहीं क्या हो गया हमारा, पर ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि वो हमें दिखाई देता है, है ना, उसका एंगल चेंज होगा दिखाई देगा और पता नहीं यार बहुत अच्छा कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। वैसे नॉर्मल शोल्डर की चौड़ाई के हिसाब से ही करते हैं, वही प्रॉपर एक्सरसाइज है। वैसे तो कुछ कर लो, क्लोज कर लो, पूरा वाइड कर लो, कुछ कुछ कर लो, अलग, वो अलग बात है, लेकिन मैं नॉर्मल जो है ना हाँ उसके माना चाहिए।
शोल्डर के उसमें होना चाहिए।
मेन है उसमें उठाने के बाद हल्का सा ऊपर होल्ड करो, जोर वहाँ पर बाइसेप्स के ऊपर, अब जोर लग रहा है तो ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है तो इफेक्ट आ रहा है। वैसे तो लाइट वेट उठाते रहो, उठा उठा के तो छोड़ के चले जाओ, क्या फ़ायदा उसका, लेकिन उसका फ़ायदा लो, मतलब दिमाग वहीं पे रखो, वर्कआउट करे तो उसी मसल पे रखो और पता चलना चाहिए कि हाँ यार चल रहा है कुछ। छोटे हैवी पार्ट में क्या है, थाइज का हैवी पार्ट है, आप स्क्वाट्स कर रहे हो, आपका कितना बॉडी वेट है, आप नीचा करके बॉडी वेट आएगा क्योंकि वजन ही इतना है, ध्यान कहीं रखते रहो, थाइज पे तो आना ही, उठना तो है ही। ये एक प्लेट लगा रखे टोटली सात दस किलो वजन है, इसमें लगाते समय आप कहीं ध्यान जा रखे यार मेरा तो यार वो काम पड़ा है यार, वो पड़ा है, ठीक है। एक तो वजन हल्का है, दूसरा फोर आर्म पे आएगा, शोल्डर पे आएगा, कैसे कैसे करके चले जाओ, कोई फ़ायदा नहीं है। हल्के वजन से करे तो प्रॉपर ध्यान वहीं पे रखो। हैवी वेट तो अपने आप ले ही लेगा वो, उसको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। लाइट वेट को दिमाग लगाने की ज़रूरत है ये। और ख़ासकर बाइसेप्स और ट्राइसेप्स में स्पीड कम रखो और उसको जो है प्रॉपर करो। बिना प्रॉपर कर दिया, ताबड़तोड़ उठा दिया, कोई फ़ायदा नहीं है। खासकर फोर आर्म पंप हो जाता है, देखना आप, खासकर बाइसेप्स करते तो ये ऐसे हो जाए कि यार इसका वर्कआउट किया है। उसका रीज़न यही है कि हम जो है उस पर ध्यान नहीं देते हुए ताबड़तोड़। इसमें बैक का एक्सरसाइज है जो कि ट्रेपीजियस, जिसको अपर बैक बोलते हैं, ट्रेपीजियस इतना बड़ा पार्ट होता है ये, ठीक है, जिसको कॉलर भी बोलते हैं, ठीक है। नेक और डेल्टॉइड के बीच में जो कॉलर है ये इतना बड़ा मसल होता है, ट्रेपीजियस बोलते हैं इसको। और उसके बाद में यहाँ से ये जो मसल होता है इसको लैटिसिमस डोर्सी बोलते हैं, और ये लोअर बैक आ जाता है, ठीक है। तो अब एक्सरसाइज हम पहले करेंगे अपना, इसका करेंगे लैटिसिमस डोर्सी का वी शेप के लिए। इसमें ध्यान ये रखना है, अगर हमने इसको क्लोज ग्रिप पकड़ लिया क्लोज ग्रिप ऐसे तो लेट्स के लिए हो जाएगा, और वाइड ग्रिप पकड़ लिया तो ट्रीपीजियस के लिए हो जाएगा, ठीक है। कई लोग इसको उल्टा पकड़ते हैं, ऐसे पकड़ते हैं, वो इतना फ़ायदेमंद नहीं है। वो फ़ायदेमंद तब है तब अगर किसको एक्सपीरियंस है, जिसकी बॉडी अच्छा है। यार अगर रोनी कोलमैन और ये उठाएंगे तो ऑटोमेटिक मसल तो इफेक्ट अपने आप ही आ जाएगा। हमारा मसल तो शरीर में है नहीं, उल्टा सीधा करे जा रहे हैं, ठीक है। तो कोशिश करना कि यहाँ से अंडर ग्रिप का वर्कआउट किया जाए, ठीक है। ये बाहर ग्रिप वाला मत करना। तो अंडर ग्रिप में पकड़ा अरे एक बार इसको, और एक लगा के दिखा प्रॉपर। हाँ थोड़ा जल्दी किया कर, लगा, हाँ बिल्कुल सही। देखो इसमें ध्यान ये रखना है, तब नीचे आते हैं तो हमारी बॉडी पिचहत्तर डिग्री एंगल पे रहेगी, थोड़ा सा आपने झुकना है, और आगे ऊपर जाते हैं तो छोड़ते हैं तो बॉडी भी स्ट्रेट हो जाएगा और यहाँ से खिंचा हुआ आएगा। हाथों को सीधा नहीं करना है। आयरन बिल्कुल प्रॉपर एक्सरसाइज करता कर बेटा। ये है, पीछे गए, छोड़ते समय ऐसे धीरे धीरे, ये हमारा इस पार्ट से उठेगा, नहीं कि हाथों से, कमर से खींचना है इसको। हाँ बिल्कुल बढ़िया, छोड़ अभी, वाइड वाइड ग्रिप पकड़ अभी। हाँ अब सेम खींच खींच। अभी ये यहाँ से नहीं आएगा, ये अपर बैक पे आएगा, फील करके देखना आप, यहाँ पे जोर लगेगा इसका, इस पार्ट पे यहाँ पे, ठीक है। ये हो गया ट्रेपेजियस का। हाँ छोड़ इसको, हाँ वजन इसी पैर पे रख, हाँ बस। आप अप डाउन करके दिखा एक बार। हाँ बॉडी भी अप डाउन रहेगा, बॉडी भी नीचे जाने दे, नीचे जाने दे बॉडी भी। हाँ देखो, रुक एक बार, इसको डंबल को रख, डंबल को रख। ये जो है ना, बैठ वहीं पे पोजीशन ले। ये एक्सरसाइज है वन आर्म डंबल रो, बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है जिसने कमर मजबूत करना है उसके लिए। इसमें हम क्या गलती क्या करते हैं, या तो ये पैर पीछे रखते हैं, पूरा पीछे रहेगा हमारा, ऐसे ऐसे खींचते रहेंगे पागलों की तरह। मैंने देखा है मास्टर जी, आपको भी देखा है, ऐसे दूर दूर से गलत करते हो। इसमें ये पोजीशन रहेगा, ये पैर इस पैर के नज़दीक रहेगा, आगे पैर लेकर थोड़ा सा, दोनों पैर पैरेलल रहेंगे, बॉडी वेट राइट पैर पे रहेगा, ठीक है। वो सिर्फ क्या है, बैलेंस के लिए है। अभी देखो हाथ पैर नज़दीक हैं, ये पैर इसके पैरेलल है, और अब डंबल पकड़, हाँ अब अप डाउन कर, सेम उसकी तरह बॉडी अप डाउन करना है, बॉडी के साथ जाएगा। आप खुद खुद देखोगे इसको कि यार अच्छा कर रहा है यार, इसका यहीं पर ज़रूर इफेक्ट आएगा। ये इसका proper exercise, one arm dumbbell row. Same इसको एंगल चेंज कर लेंगे, हाथ पैर चेंज हो जाएगा तो दूसरी साइड का हो जाएगा। ये है प्रॉपर एक्सरसाइज। हम गलतियां करते हैं इसमें, तो पैर इसमें ध्यान रखना, पैर दोनों बरोबर रहेगा, पैर पीछे नहीं रहेगा। दूसरी बात, हाथ नज़दीक रहेगा, दूर भी नहीं रहेगा। कई लोग दूर करते हैं, ऐसे करते रहते हैं, नज़दीक। इस पे बॉडी वेट, और ये है हल्का सा मूवमेंट, ज़्यादा ही वजन भी लगा सकते हैं इसमें, पूरा दर्द करेगा पूरा कमर।
ये हो जाएगा, पकड़ इसको। इसको उठाने का तरीका ये है कि बिल्कुल नज़दीक आना है, बिल्कुल नज़दीक, पैर नज़दीक लेके। हाँ, क्योंकि ट्रिपीजियस का है, वज़न भी ज़्यादा लगा लेते हैं, तो उठाते रखते समय झटके का चांस है। पकड़ इसको, कमर बैंड कर, पकड़। हाँ, इस तरह से नज़दीक आए, कमर झुकाया, वज़न उठाया, शीशे में देख करके आराम से उठाया, पीछे आ गए फिर अभी बस सही है। अभी ट्रिपीजियस का कर, शोल्डर उठाने वाला ये। हाँ, इसमें ध्यान ये रखना है, हल्का सा गर्दन आगे रहेगा, स्ट्रेट किया, थोड़ा सा होल्ड किया, फिर रिलैक्स, बिल्कुल लूज छोड़ दिया, हाथ में कोई तनाव नहीं रहेगा। उठा, हाँ बिल्कुल बढ़िया, बिल्कुल सही है। ये ये कॉलर बढ़ जाएगा यहाँ से, अलग ही दिखाई देगा टी शर्ट में, बोला यार क्या बंदा अलग ही है, पहलवान टाइप का शरीर दिखाई देगा। उठा, ये वाला खासकर जो फिर बैठने वाले काम है मास्टर जी और आप, कुछ समय के बाद बैठे बैठे सर्वाइकल का प्रॉब्लम हो जाएगा, घूमते रहना डॉक्टर के पास, उसको बचाना तो ये एक्सरसाइज ज़रूर करना है, क्योंकि काम ही वो है पूरा बैठे बैठे, है ना। ये एक्सरसाइज ज़रूर करना है। ऑफिस में भी हमारे जो अधिकारी हैं वो बैठे बैठे तकरीबन सेवेंटी फाइव परसेंट लोगों को प्रॉब्लम रहता है। अभी यंग है पता नहीं चलेगा, उम्र के हिसाब से धीरे धीरे ना। और एक बार अगर सर्वाइकल का इशू हो गया तो कोई चांस नहीं कि वो ठीक हो जाएगा, घूमते रहना।
हाँ फिर
इसलिए एक्सरसाइज करो, इस पार्ट को, यहाँ वाले हिस्से को मजबूत इतना कर दो कि दिक्कतें ना आए।
दोबारा करना
हाँ, दोबारा रखे एक बार मैं बताऊंगा। और अच्छा वजन भी लगा सकते हो इसमें, ज़रूरी नहीं है खाली बारबल से, क्योंकि एक्चुअली क्या होता है वज़न कम या ज़्यादा डिपेंड, हाँ डिपेंड करता है वज़न कम ज़्यादा पार्ट के ऊपर, ठीक है।
स्ट्रेंथ बढ़ाएगा स्ट्रेंथ बढ़ाएगा।
बड़ा पार्ट है तो वज़न ज़्यादा उठेगा, कमर का बहुत बड़ा पार्ट है ये, तो अच्छा वज़न लगाओ इसमें। करने का तरीका दोबारा देखो, आपने इस पे करना, जब भी मौका मिलता है कोशिश करना भाई साहब, ये एक्सरसाइज और काफ की एक्सरसाइज ज़रूर, ठीक है। इस पे रख लिया, बिल्कुल नज़दीक आए, झुके, थाई से बाहर पकड़ा, कमर तोड़ लिया, ये पोजीशन है खड़ा करने की। अगर ये कमर नहीं तोड़ते नीचे से उठा, अगर ऐसे आप उठाओगे तो झटका लग जाएगा, ठीक है, वहीं का वहीं बैठ जाओगे। तरीका ये है, बिल्कुल कमर झुका प्रॉपर, ये अब उठा, धीरे से उठा, कमर टाइट करते हुए, ये एक बार उठा लिया, कितना ही वजन लगा लो उठ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। स्ट्रेट हो गए, फिर आपने शोल्डर उठाना, कर उठा, हल्का सा पीछे गए, कर प्रॉपर, हाँ पूरा ऊपर होल्ड, फिर नीचे बिल्कुल रिलैक्स, पूरा लूज कर दो, खींचने दो पूरा, फिर ऊपर होल्ड, फिर पूरा रिलैक्स। होने के बाद रखने का तरीका दोबारा फिर प्रॉपर रखना है इसको। फिर नज़दीक आए, कमर झुकाया, शीशे में देखते हुए आराम से रख दिया। कई बार हम क्या करते हैं, थक गए हैं, ऐसे छोड़ देंगे, यूँ का यूँ पकड़ के बैठ जाएंगे, मुझे भी झटका इसलिए लगा हुआ है। तो प्रॉपर जैसे उठाया है प्रॉपर वैसे रख दो, बात खत्म। ये बहुत पीछे इसका, ठीक है। और पीछे तक जा, टो रखिए, हाँ इसको करने का तरीका यही है, बिल्कुल पीछे जाने का रीज़न है क्योंकि हमने हल्का सा पूरा पीछे जाएंगे, फिर थोड़ा सा आगे भी आना है। सेम वही एक्सरसाइज है जो आगे आ रहे हैं पीछे जा रहे हैं, सेम वही है। तो पूरा पीछे करना है, टो रखना वहाँ पे, जितना पीछे आ सकते आगे।
और ये तो गलती कर हम बीच में बीच वाला ये पार्ट रखते हैं।
नहीं नहीं, वो भाई साहब जितना पीछे आएंगे ना, हम हल्का सा आगे जाएंगे तो इजी रहेगा वो। चल खींच रहे इसको। हाँ ये साथ में जा, साथ में जा, हाँ यस, ये ये मोमेंट है, सेम है वो, थोड़ा सा एंगल चेंज हो गया, बाकी चीज़ सेम ही है। रोइंग बोलते हैं इसको। कर कर कंटिन्यू कर बेटा। हाँ ये बिल्कुल सही है, रख दे। ध्यान रखने वाली बात है, पैर पूरा सीधा, पूरा पीछे खींच करके लेके आए, छोड़ दे हल्का सा, आपने भी जाना है, फिर खींचना है, फिर जाना है, कमर से खींचना है उसको। आपने बॉडी फिक्स कर लिया, हाथों से खींच रहे तो फिर वो हाथों का वर्कआउट है। आपने कमर से खींचना है, कमर से छोड़ना है, इस तरह से रखना। अरे मोमेंट तब होगा तब आप पीछे होंगे, अगर आगे होंगे तो टच हो जाएगा पहले। इसमें ये ध्यान रखना है। इसमें भी दो एंगल आते हैं, देखो दो एंगल बनाया है इसने भी। इसमें अगर आपने वाइड पकड़ लिया तो कौन से पार्ट के लिए होगा? वाइड पकड़ लिया तो कौन बताएगा? वाइड पकड़ लिया तो ट्रीपेजियस जो अपर बैक है, सेम उसका वही बात है। क्लोज पकड़ लिया तो let's V shape के लिए, और वाइड पकड़ लिया तो अपर बैक के लिए। ये इसके बाद में जो डेड लिफ्ट है ना भाई साहब, मैं बोलता हूँ सबसे ज़्यादा ज़रूरी एक्सरसाइज है डेड लिफ्ट, सबसे ज़्यादा ज़रूरी। ज़रूरी ये है कि पूरी बॉडी की जान लगती है, ठीक है, और बहुत ही बड़ी एक्सरसाइज है, लोअर बैक की एक्सरसाइज है। जो अपना ये जॉइंट होता है ग्लूटियस का जॉइंट, मिलेगी, आप टच करके देखना, छोटी सी ऐसी उठी हुई हड्डी मिलेगी, उसको टेल बोन बोलते हैं। मतलब पहले हम बंदर जैसा हमारा शरीर था तो पहले पूंछ होती थी, वो कम होती होती वो हो गया तो हल्का सा भी टच होता है, हड्डी खड़ी खड़ी हड्डी लगती है। तो वहाँ पर अपना जो सर्वाइकल है टोटल तैंतीस हड्डियाँ होती है उसमें, C one to C seven, lumbar, cervical अलग अलग चीज़ होता है। सबसे नीचे होता है कोकिक्स बोन, जो सी कोकिक्स बोन एक से पाँच होती हैं, तो वो जो इतना सा इलाका होता है वो बहुत ही नाजुक इलाका होता है, और वो वहाँ पर इंजरी के चांस ज़्यादा होते हैं, जिसको बोलते हैं ना कि चूक आ गई, चणक आ गई, वो पूरा कार्रवाई उसी में होते हैं, इतने ऐसा रहता हो। तो उसकी मजबूती के लिए ये डेडलिफ्ट बहुत ज़रूरी एक्सरसाइज है, ठीक है। तो इसको करने का तरीका सेम, आ जा बेटा एक बार, नज़दीक आना है, हाँ कमर झुकाना है, उठाना है, धीरे से उठाना है, पीछे आना है, और सेम डेडलिफ्ट लगा के दिखा जो बताया, नी बेंड करते हुए नीचे तक, हाँ ये एकदम बढ़िया, आयरन बिल्कुल सौ परसेंट सही करता, पीछे तक जाना है। गुड बेटा, बढ़िया करके दिखा, हल्का सा नी बेंड नीचे तक, पूरा पीछे तक लगाओ, तो आने दो पूरे जिम का वेट, बिल्कुल बहुत ही अच्छी जान लगी, पूरी कैलोरी बर्न होगी, लग करके दिखा इसको पूरा। ध्यान ये रखना है, नीचे जाएंगे हल्का सा नी बेंड होगा, पूरा नीचे तक जाने दो, उठते उठते नीचे सीधा हो जाएगा और हल्का सा पीछे तक जाएंगे। हाँ इसमें टारगेट मसल जो है मैं बताया कोकिक्स बोन के आसपास का इलाका है, बाकी पूरा कमर के ऊपर जोर लगता है, पूरी बॉडी का जोर लगता है जब अच्छा वजन लगता है इसमें। रख दे बेटे भी, इसमें किसी ने पूछ पूछना है। और अपना कॉलर वाला ज़रूर करना और काफ वाला बहुत ज़रूरी है आपके लिए भाई साहब। काफ और कॉलर बहुत ज़रूरी है, हाँ सबसे ज़रूरी है। ऐसे पकड़ के सेम उसमें उठना बैठना है, टी बार बोल देते हैं इसमें, अच्छी एक्सरसाइज है वो भी। चलो उसको ये सेम ही है तो कोई खास बात नहीं। अभी शोल्डर, हाँ अच्छा इसको देखो मास्टर जी ऐसे है, बैठ के अपना पैर क्लोज कर ले पहले। हाँ आप इसको एक्सरसाइज का नाम है मिलिट्री प्रेस, हो सके तो पूरा बाहर से पकड़ना। ये मेन एक्सरसाइज है अपना शोल्डर के लिए। शोल्डर को तीन पार्ट में बांटा जाता है, पूरे को बोलते हैं डेल्टोइड, इस हिस्से को लेटरल डेल्टोइड, इसको एंटीरियर डेल्टोइड, इसको पोस्टीरियर डेल्टोइड, तीन हिस्से में बांटते हैं। तो तीनों हेड के लिए ये मिलिट्री प्रेस होता है। उठा बेटा इसको पूरा बाहर से पकड़ लिया और अप डाउन कर। इसको ध्यान ये रखना है कि एल्बो में 90 डिग्री एंगल तक आना है, इसमें भी बिल्कुल सही कर रहा है आर्यन, मतलब नाक तक बराबर लेके आना है, एकदम बढ़िया। नीचे आते तो आराम से आओ, उठाओ थोड़ा स्पीड से उठाओ, नीचे आराम से आओ, थोड़ा सा स्पीड से उठाओ, बस ये है प्रॉपर। इसमें जो पीछे वाले करते हैं वो नहीं करना है, मैं पहले ही बताया वो बैन एक्सरसाइज है, ठीक है। तीनों हेड के लिए बता दिया। तब भी शोल्डर करते हो तो ये पहले एक्सरसाइज ये रखो, क्योंकि आप जब शोल्डर करें तो एक पहले उस हिस्से को पूरे गर्म करो ताकि इंजरी ना हो, नहीं तो क्या है उससे आसपास के इलाके में खिंचाव आ जाएगा, इंजरी हो जाएगा। पहले ही मिलिट्री प्रेस कर दिया, रख दे अभी। अब छोटा डम्बल ये ले ले, मतलब मैं बताऊंगा वैसे, रख दे इसको, बैठ जा अभी। पहला था तीनों हेड के लिए जो पहले एक्सरसाइज करना है। दूसरी एक्सरसाइज करना है वो लेटरल रेजिस है एक्सरसाइज का नाम, बाहर वाले कंधे के लिए, जो कि ज़रूरी है। बाहर वाला कंधा थोड़ा चौड़ा होगा ना तो बॉडी की चौड़ाई बढ़ती है, लुक अलग बनता है। जो ये वाले से ही बात करूँ, अगर ये ऐसे बढ़ जाता ना तो बंदा अलग दिखाई देता है, ठीक है। इसके लिए एक्सरसाइज है, डम्बल पकड़ना है, सामने देखो बेटा, डम्बल पकड़ना है और ऐसे उठाना है दोनों डम्बलों को साथ में, इस तरह से। हम गलती क्या करते हैं, इसको ऊपर उठाते हैं। अगर ये उठा लिया तो यहाँ से उठाया है वेट को, इसको डाउन कर दिया तो वजन यहाँ से उठेगा, ठीक है। ये डाउन इस तरह से, और ये ऊपर नहीं जाएगा कंधे की ऊंचाई के हिसाब से यहाँ तक। ये देखो ये प्रॉपर, ये दोनों डंबल साथ में, ये इस तरह से यहाँ से उठेगा ये पूरा, ठीक है, बाहर के लिए ये। और इसको आगे भी नहीं लेंगे, दूर भी नहीं लेंगे, ये एंगल रहेगा बिल्कुल प्रॉपर। देखो यहाँ पे ये इस तरह से ये दोनों हाथों से ये उठाएंगे, डम्बल रेजिस बोलते हैं, साइड लेटरल रेजिस। इसी में डम्बल लेकर वैसे सीधा खड़ा हो जाओ। हाँ, ये था बाहर वाले शोल्डर के लिए। अब डम्बल हम आगे लेंगे और दोनों को साथ में ऐसे उठाएंगे, ये सिर से ऊपर तक जाएगा ऐसे, इस तरह से। ये हो जाएगा इंटीरियर डेल्टोइड सामने वाले हिस्से के लिए। देखो ऐसे जांग में डम्बल रख लिया, ऐसे खड़े हो गए और ऐसे सिर से ऊपर तक एक ही अल्टरनेट, एक बार ये एक बार ये। इसमें भी रिस्ट डाउन रहेगा, ठीक है। ऐसे नहीं उठाएंगे उसको, ये रखना है इस तरह। डम्बल सिर से ऊपर जाएगा लेकिन रिस्ट डाउन रहेगा ये।
ठीक है, एंटीरियर डेल्टॉइड के लिए हो जाएगा इसमें। फिर आप झुक करके बैंड और लेटरल रेजेस होता है, मेरी कमर में दर्द है थोड़ा सा, ऐसे झुक करके ऐसे उठाएंगे दोनों साथ में, तो रियल डेल्टॉइड के लिए हो जाएगा, ठीक है। और कंधे के लिए तो क्या है, चार एक्सरसाइज हो गई। एक इसी में बेटा बार लेकर के आए यहाँ पे, हम्म, छोड़ो। आप इसमें ये जो है बाहर से थोड़ा सा पकड़ेंगे इस तरह से, और इसको यहाँ तक लेकर आएंगे एल्बो को इस तरह से, ये हो जाएगा आपका डेल्टॉइड के लिए, ठीक है, बाहर वाले डेल्टॉइड के लिए हो जाएगा ये। उसके बाद एक वो केबल बाकी अभी लग जाएगा, वो फौजी आया नहीं लड़का आज, केबल लग जाएगा तो उसमें ये पकड़ के इस तरह से करेंगे, वो भी कंधे का वर्कआउट हो जाएगा। और बताओ, एब्डोमेन भी एक मसल है, उसको भी डेली नहीं करना चाहिए क्योंकि उसकी रिकवरी भी ज़रूरी है, ठीक है। ऐसा कर सकते हैं, एक दिन एब्डोमेन कर सकते हैं। एब्डोमेन होता है जो वो सिक्स पैक बोलते हैं ना, वो एब्डोमेन होता है, ठीक है। और ये होता है रिब्स, साइड वाला होता है ये, ये वाला हिस्सा रिब्स, ये एब्डोमेन। तो हम ये काम कर सकते हैं, एक दिन एब्डोमेन कर सकते हैं, एक दिन हम रिब्स कर सकते हैं, ठीक है। तो एब्डोमेन के लिए जो सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है वो जो ये लड़का लेटा है ये है। इसमें ध्यान ये रखना है, बेंच के ऊपर अगर आप लेटते हो कृष्ण भाई साहब, बिल्कुल पीछे लेटना, और पीछे हो जा बेटा, हाँ बिल्कुल पीछे लेटेंगे, बेंच पकड़ ले अभी। दूसरा पॉइंट बेंच पकड़ेंगे, तीसरा पॉइंट पैर ऊपर लेकर के यहाँ तक, ऊपर लेकर के, हाँ नीचे रखा अभी। इसमें ध्यान ये रखना है कि पैर न तो लोक होंगे, ऐसे लोक करके उठाते हैं हम, लोक नहीं होंगे। लोक करेंगे तो उसका इफेक्ट थाइज के ऊपर आएगा, ठीक है। लोक नहीं, लूज करेंगे, लूज करेंगे तो पेट पे इफेक्ट आएगा, ठीक है। लोक नहीं करना है, सेकंड को मिलाना नहीं, मिला तो हेल्प मिल जाएगी, नहीं मिलाना भी नहीं है और लोक भी नहीं करना है। ये जैसे टूटे हुए, फिर पेट से उठेगा, पेट पे जोर बढ़िया आना चाहिए, ठीक है। और यहीं तक पैर लेके आना, कई लोग क्या ऊपर तक उठाते हैं ऐसे, ऊपर तक उठाने से वो रिलैक्स हो जाता है, प्रॉपर यहीं तक लेकर के आना। चला रे उठा, हाँ पैर को वाइड कर और यहाँ से डिस्कनेक्ट कर, हल्का सा, हल्का सा तोड़ यहाँ से, लूज कर यहाँ से, हाँ हाँ बस, चल नीचे जा अभी, ऊपर खींच अभी, ये है बिल्कुल फटेट की ऐसी तेजी हो जाएगी प्रॉपर। ये है जो कि सबके लिए जाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। पैर लोक नहीं होगा, खींच बेटा खींच, लगा के दिखा, दस दस में धुआं निकल जाएगा। लोक नहीं होगा और ऊपर नहीं जाएगा, यहीं तक नीचे पूरा जाएगा। एकदम बढ़िया कर रहे हैं आर्यन, एकदम बढ़िया। हाथ लगा के देख लो, बिल्कुल मसल में पूरा इफेक्ट आएगा। सही, सबसे अच्छी एक्सरसाइज है ये पेट कम करने की। चल बैठ अभी, ठीक है। ये जो पहले वाला एक्सरसाइज किया वो लोअर एब्डोमेन के लिए, ज़्यादातर हमारा फैट यहीं पे होता है, ये वाला होता है, तो उसके लिए बेस्ट एक्सरसाइज ये है लेग रेजेस। और पूरी अपर के लिए है सिटअप्स, ठीक है। सिटअप्स में ध्यान रखना, पूरा लेटना नहीं है, पूरा रिलैक्स नहीं करना है, मसल तनाव में रहना चाहिए, ठीक है। जहाँ तक आपको लगे कि मेरी बॉडी खिंचाव में वहीं तक और ऊपर पूरा इस तरह से। लूज कर दिया तो छोड़ गया वो, छोड़ना नहीं उसको, मसल को पकड़ के रखना है। कर बेटा एक बार, हाँ ये पूरा लेटना नहीं है और पूरा ऊपर रिलैक्स नहीं करना है, ये कंटिन्यू ये चलना तो। रेपिटेशन की ये बात है, जैसे मैं बताया एरोबिक जोन के लिए आप जितनी ज़्यादा कर सकते हो उतना बेस्ट है। मिनिमम पंद्रह तो करना ही है, फिर आप बीस करो तीस करो, अपने हिसाब से करो। सेट जैसे आप स्टार्टिंग है तो तीन सेट कर लो, फिर आप चार सेट कर सकते हो, फिर पाँच सेट कर सकते हो अपनी बॉडी के हिसाब से। लेग रेजेस और सिटअप्स है एब्डोमेन के लिए, ठीक है। आप बेटा एक बार, हाँ सीधा लेट। अब इसमें क्या है, एक होल्ड होता है thirty five, thirty five degree hold, एक होता है forty five degree hold. Thirty five में क्या होता है, पैर उठेगा यहाँ तक थर्टी फाइव डिग्री में, और हाथ भी पैरों की तरफ होगा। उठा पैर, उठा स्ट्रेट, पैर उठा, हाँ हाथ भी इधर लेकर गया, हाँ पूरा तनाव आएगा यहाँ पे, ठीक है। जितनी सेकंड होल्ड कर सकते हो तीन सेट कर दो, रिलैक्स कर। अब इसी में फोर्टी फाइव डिग्री एंगल होगा, पैर स्ट्रेट होगा तो हाथ पीछे साइड में रहेगा, ऐसे बनेगा आपका, पेट में नाइन्टी डिग्री एंगल बनेगा। उठा यहाँ तक, हाँ हाथ पीछे लेके जा, कमर उठा, कमर उठा, हाँ ये और उठा थोड़ा सा, ये एक्सरसाइज, हाथ सीधे, हाथ सीधे, हाँ यस, ये ये अगर किसी हिम्मत कर सकता तो करना, बहुत बढ़िया जोर पड़ता है, ठीक है। लेट अभी, अभी उल्टा हो जा, उल्टा लेट जा, हाँ प्लैंक्स आता है करना जो तू करता है, होल्ड करना है इसके ऊपर, हाँ हाँ ये ये प्लैंक्स है, बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। ये कई लोग क्या है इसको हिप्स को ऊपर उठाता है, ऊपर नहीं उठाना, ये प्लेन होना चाहिए, फ्लैट होना चाहिए, सामने देखना है, जितनी देर कर सकते हो उतनी देर करो, बहुत अच्छा जोर पड़ता है पेट के ऊपर। रिलैक्स कर बेटा, हाँ इसी में जैसे तो लेटा है ना, इसमें बाकी बॉडी फ्लैट रहेगा तो उन्हें हाथों पे बैठना है फिर लेटना है, नहीं समझेगा बात मेरी। देखो बहुत ही बड़ी एक्सरसाइज है, ये आप लेटे हो फिर अपना हाथों पे आना है ऐसे, ये, आ, फिर लेटना है, हाँ चल, ये कमांडो एक्सरसाइज अब बहुत बढ़िया है, पूरा पेट ये करके देखना, बताना मुझे फिर कितने कर दिया मैंने। कमांडो एक्सरसाइज है, सामने देखना है, कर बेटा कर कर, सामने देखना है, बॉडी फ्लैट रहेगा, एक बार अप एक बार डाउन, एक बार अप एक बार डाउन, माँ का दूध पिया तो करके देखना है इसको, पूरा पेट साफ हो जाएगा, बहुत बढ़िया एक्सरसाइज है। हाँ रिलैक्स बेटा रिलैक्स, उल्टा हो जा अभी, लेट जा, अभी एक एक पैर फोल्ड कर, हाँ ये नहीं उसके ऊपर रख, हाँ हाथ स्ट्रेट कर, हाँ क्रंचेज करके दिखा, ये वाला, ये रिब्स की एक्सरसाइज है साइड के लिए, कर, बिल्कुल बढ़िया, मेरा बेटा बिल्कुल सही करता है। नहीं और एल्बो टच करना है, ये आगा फैट निकल जाएगा पूरा।
बहुत बढ़िया, जितना कर सकते हो करो। फिर आप लेग चेंज करो, हाथ चेंज करो, कर फटाफट चेंज करके दिखा। हाँ ये शाबाश, बिल्कुल बढ़िया। अगर पूरा टच नहीं हो पाता, थोड़ा सा भी उठेंगे ना तो भी जोर पड़ेगा, ठीक है।
धीरे धीरे मतलब
हाँ बिल्कुल बिल्कुल भाई साहब, थोड़ा सा भी उठोगे ना पूरा जोर पड़ेगा। बहुत बढ़िया एक्सरसाइज है कमर इसके लिए, साइड के फैट के लिए। एक ये हो जाएगा, फिर उसी में बेटा ये साइड होल्ड हो जाएगा, टर्न कर साइड में लेट, ऐसे ऐसे साइड में, हाँ हाँ ये हाथ उठा ऊपर, ये हो जाएगा साइड होल्ड, ये भी पूरा जोर यहाँ पे पड़ेगा, ठीक है। इधर से हो गया, फिर अपोजिट साइड से हो गया।
ये करना कैसे है? करना
हाथ ऐसे रख लिया, हाँ ये बस होल्ड करना है, बस होल्ड करना है, होल्ड करके देखना बहुत बढ़िया है।
बस इतना है होल्ड।
अब इसी में आने सीधा लेट, साइड के लिए बता रहा हूँ, हम्म, हाथ हाथ स्ट्रेट कर, ध्यान देना मेरी बात पे, बहुत बड़ी एक्सरसाइज है। एक पैर को यहाँ तक उठा, स्ट्रेट उठाया यहाँ तक, एक पैर यहाँ तक उठाना है, उठाते उठाते घुमाना है और लास्ट में टच करना जा करके, यस हाँ, फिर उठा करके ले गया, सेम रिलैक्स कर, फिर ये उठा। बहुत ही ज़बरदस्त एक्सरसाइज है साइड के फैट के लिए, बहुत बढ़िया। कर, कंटिन्यू कर, उठाया साइड में टच कर दिया, रिलैक्स, उठाया साइड में टच कर दिया, हाँ गर्दन रख नीचे, हाँ कंटिन्यू फास्ट, पूरा यहाँ का फैट पूरा निकल जाएगा। कमर पतली करनी है बिल्कुल, अपनी भी करो बच्चों की भी करवाओ, बहुत बढ़िया एक्सरसाइज है, सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है ये साइड फैट के लिए। हाँ बेटा रिलैक्स कर, अब इसमें उल्टा हो जा, यूँ का यूँ उल्टा हो जा, टर्न कर ले, हाँ गर्दन साइड में निकाल, हाथ पीछे कर, सेम पैर उठा और साइड में टच कर, पैर उठा ये और उधर टच कर साइड में, यस ये, हाँ तू लेटर है वहीं पे, कोशिश कर लेटर है, हाँ थोड़ा टर्न होगा, रिलैक्स कर, फिर उठा, फिर लेके जा, ये वाला रेप साथ में लो, पीछे कमर का फैट उठा, यस ये पहले उधर एक बार उधर घुमा दो, पूरा पूरा फैट निकलेगा ये। हम्म शाबाश, रिलैक्स कर, बहुत बढ़िया एक्सरसाइज है, सीधा हो जा। अब एक साइकिलिंग होता है जिसमें पैर भी उठेगा हाथ भी उठेगा, करता ही तो शायद, करके दिखा, पैर उठा यहाँ तक लेके, दोनों पैर, दोनों पैर, हाँ अब साइकिलिंग कर, साइकिलिंग हाथों में, यस ये जो फिट है वो कर पाएगा, बहुत बढ़िया ज़बरदस्त एक्सरसाइज, पूरा फैट निकल जाएगा पेट का, बस रिलैक्स, बस काफ़ी है। एक एब्डोमेन का एक दिन रखो साइड का, साइड प्लस का लोअर बैक, उठ जा बेटा। वर्कआउट के बाद में अगर वेट ट्रेनिंग नहीं कर रहे हो तो पहले कार्डियो करो, वॉकिंग करो, जो भी करना है, बाद में ये करो, बहुत बढ़िया है। कर दे बेटा इसको।